आपको बताना है, यहाँ पर एयर है और यहाँ पे वाटर है, यानी कि आप इस वाटर को यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है। सो अब आपको ये बताना है कि इन दोनों में से, यानी कि एयर और वाटर, इन दोनों में से कौन Compound है? बताइए, इन दोनों में से कौन Compound है? क्या एयर Compound है, क्या वाटर Compound है? अगर है तो क्यों है? विद लॉजिक के साथ आप कमेंट सेक्शन में आके ज़रूर बताइए और तब तक सोचते रहिए। चलिए तब तक हम लोग Compound का कॉन्सेप्ट सीखते हैं कि हम कैसे डिसाइड करेंगे कि कोई भी चीज़ Compound है या नहीं है। तो चलिए सबसे पहले हम लोग यहाँ पे देखेंगे कि हम कैसे डिसाइड करेंगे कि कोई भी चीज़ Compound है या नहीं है। तो देखिए, पहले ये पॉइंट आप अपने कॉपी पे अच्छे से जॉट कर लीजिए और एक्चुअली यहाँ पे जो बात बताने वाली चीज़ है वो हम लोग देख लेते हैं। देखिए, जो Compound होता है वो एक्चुअल में क्या होता है, प्योर सब्सटेंस हुआ करता है, ठीक है। तो हमने बात किया था कि प्योर सब्सटेंस के कैटेगरी में क्या-क्या आता है, दो चीज़, एलिमेंट और Compound. तो जो भी Compound होंगे वो क्या होंगे, प्योर सब्सटेंस होंगे। चलिए ये पॉइंट तो आपको बहुत बढ़िया से क्लियर ही होगा। अब देखिए Compound कहते किसे हैं, तो ये क्या कह रहा है कि एक्चुअली जो Compound होगा वो दो या दो से ज्यादा एलिमेंट्स से बना होगा। दो या दो से ज्यादा एलिमेंट से अगर वो केमिकली ज्वाइन है तो हम कहेंगे कि वो Compound है। शायद नहीं समझ में आया, लेकिन समझाऊंगा, टेंशन मत लीजिए। चलिए अब इसको हम लोग थोड़ा सा कुछ इस प्रकार से देखते हैं। अब यहाँ पे देखिए, अगर हम लोग बात करते हैं कैल्शियम कार्बोनेट, तो कैल्शियम कार्बोनेट ऐसा होता है। और यहाँ पे चलिए देखिए, अभी मैं फॉर्मूला लिख दे रहा हूँ और आपको अभी बिल्कुल स्ट्रेस लेने की कोई जरूरत नहीं है, ठीक है। तो कैल्शियम कार्बोनेट, ठीक है, इसको बोलते हैं कैल्शियम कार्बोनेट। तो यहाँ पे देखिए कैल्शियम जो है ये एक एलिमेंट हो गया, फिर कार्बन जो है ये अलग एलिमेंट हो गया, और जो ऑक्सीजन है ये अलग एलिमेंट हो गया। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि जो कैल्शियम एलिमेंट है, जो कार्बन एलिमेंट है, जो ऑक्सीजन एलिमेंट है, ये आपस में केमिकली क्या है, कंबाइन है। केमिकली क्या है, कंबाइन है, फिजिकली नहीं, केमिकली कंबाइन है। तो हम कहेंगे कि ये जो कैल्शियम कार्बोनेट है ये हमारा क्या है, Compound है।
और मैं आपको थोड़ा सा एग्जाम्पल देता हूँ। जैसे इसको हम लोग बोलते हैं सोडियम हाइड्रोक्साइड, ठीक है। अब ये सोडियम हाइड्रोक्साइड है तो थोड़ा इसको देखिए, इसको लिखते हैं इस तरह से सोडियम हाइड्रोक्साइड। अब देखिए इसमें कितने एलिमेंट्स हैं, एक तो यहाँ पर यानी कि सोडियम एक एलिमेंट है, फिर दूसरा कौन हो गया ऑक्सीजन, फिर तीसरा कौन हो गया हाइड्रोजन। तो यहाँ पर कुल मिला के कितने एटम्स हैं या कितने एलिमेंट हैं, तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे एलिमेंट तो यहाँ पे तीन अलग-अलग एलिमेंट है, एक तो सोडियम है, दूसरा ऑक्सीजन है और तीसरा हाइड्रोजन है। तो यहाँ पर हम लोगों ने देखा कि डिफरेंट काइंड्स ऑफ एलिमेंट्स जो है यहाँ पर, यानी मोर देन टू एलिमेंट्स जो हैं केमिकली कंबाइंड है एक दूसरे पर, इसीलिए हम कहेंगे कि ये जो सोडियम हाइड्रोक्साइड है जो आपको यहाँ दिखाई दे रहा है, ये आपका क्या होगा, Compound होगा। थोड़ा और देखते हैं हम, ये जो आपको ब्लू कलर का जो इस टाइप का दिखाई दे रहा है ना, इसको हम chemistry की भाषा में कहते हैं कॉपर सल्फेट। क्या बोला करेंगे, कॉपर सल्फेट। तो आपको टेंशन नहीं लेना है, ये सब धीरे-धीरे बातें सब समझ में आने लगेंगी, पिक्चर के थ्रू आप कनेक्ट कीजिए, वो धीरे-धीरे मेमोरी में बैठना शुरू हो जाएगा। आपको बिल्कुल इसमें स्ट्रेस बिल्कुल नहीं लेना है, ठीक है। तो अब देखिए कॉपर सल्फेट यहाँ पर है, तो यहाँ पे कॉपर सल्फेट SO4, तो यहाँ पे कॉपर क्या हो गया, एक एलिमेंट हो गया, सल्फर क्या हो गया, ये दूसरा हो गया, और ऑक्सीजन भी एक अलग ढंग का एलिमेंट हो गया। तो हम लोगों ने देखा कि कॉपर है, प्लस में सल्फर एलिमेंट है, फिर ऑक्सीजन एलिमेंट है। तो यहाँ पर हम लोगों ने देखा कि ऑक्सीजन एलिमेंट है, सल्फर एलिमेंट है, कॉपर एलिमेंट है, और ये सब केमिकली एक दूसरे में अटैच्ड किया हुआ है। इसीलिए हम कहेंगे कि ये जो कॉपर सल्फेट है, जो कि इस तरह का आपका ब्लू कलर का दिखाई देता है, ये क्या है, आपका Compound है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको ये समझने की आवश्यकता है कि Compound क्या होता है, दो या दो से ज्यादा एलिमेंट से जुड़ा होता है, ठीक है। लेकिन ये जुड़ने का तरीका क्या होता है, केमिकल होता है, physical तरीके से नहीं होता है, ठीक है। तो टू या मोर एलिमेंट से अगर कंबाइन है आपका एलिमेंट, तो उसको हम Compound कहा करेंगे। अब थोड़ा सा अगर आपको लगता हो कि बहुत ही किताबी कीड़ा टाइप का हो गया, लेकिन देखिए ऐसी मजबूरी हमारी भी है कि आपको बताना पड़ेगा, नहीं तो एग्जामिनेशन में इससे रिलेटेड अगर कुछ भी आता है तो आपको थोड़ा दिक्कत होगी। लेकिन don't worry, हम लोग रियलिस्टिक भी पढ़ेंगे, ठीक है। तो रियलिस्टिक में चलिए अभी मैं आपको कुछ इस तरह के और भी एग्जाम्पल देता हूँ। जैसे मान लीजिए कि हम लोग बात करते हैं कि इसकी वाटर के विषय में बातचीत करते हैं। अब ये वाटर जो है इसमें देखिए कितने एलिमेंट्स हैं, एक तो हाइड्रोजन एलिमेंट हुआ और दूसरा यहाँ पे देखिए क्या है, ऑक्सीजन एलिमेंट है। तो हाइड्रोजन ऑक्सीजन दोनों मिलके क्या बना देता है, वाटर बना देता है।
तो ये जो आप देख रहे हैं H2O, ये आपका क्या हो गया? जी हाँ, ये आपका कंपाउंड हो गया, क्योंकि इसमें हाइड्रोजन एक अलग एलिमेंट है, ऑक्सीजन एक अलग एलिमेंट है। इसीलिए हम कहेंगे कि यहाँ पर टू और मोर अगर एलिमेंट्स आपस में केमिकली कंबाइंड है तो हम उसको क्या कहा करेंगे? कंपाउंड कहा करेंगे। थोड़ा और रियलिस्टिक थोड़ा सा एग्जांपल मैं आपको देता हूं, और वो है आपका नमक। तो नमक को हम chemistry के लैंग्वेज में क्या कहा करते हैं? सोडियम क्लोराइड। ठीक है, क्या बोलेंगे? सोडियम क्लोराइड बोला करेंगे। अब इसमें देखिए यहां से यहां, यानी कि सोडियम, ये क्या हुआ? सोडियम हुआ, एक एलिमेंट हुआ। क्लोरीन क्या हुआ? ये दूसरा एलिमेंट हुआ। तो ये सोडियम और क्लोरीन आपस में मिलके क्या बना रहा है? नमक बना रहा है। तो जो आप नमक खा रहे हो वो क्या हो गया? कंपाउंड हो गया। और ये क्या है? एलिमेंट है। तो जब दो या दो से ज्यादा एलिमेंट केमिकली अटैच्ड हो जाते हैं तो हम कहेंगे कि वो हमारा क्या होगा? कंपाउंड हुआ करेगा। ठीक है, तो आई थिंक आपको ये बातें समझ में आ रही होंगी। अब चलिए हम लोग देखते हैं कि जो कंपाउंड होते हैं उसके कुछ प्रॉपर्टीज होते हैं, और यहाँ पर हमें बहुत ही अच्छे ढंग से अंडरस्टैंड करना है कि जो कंपाउंड है उनके क्या-क्या प्रॉपर्टीज होते हैं, और ये फिर जाकर आपका नेक्स्ट क्लासेस में भी यूज होगा, कई बार यूज होगा। तो चलिए सबसे पहले जो हम लोग यहाँ पर डिस्कशन करते हैं वो ये देखते हैं कि जो कंपाउंड होते हैं, यानी कि इसका देखिए कैरेक्टरिस्टिक से भी आप पकड़ लेंगे वो कंपाउंड है या नहीं है। तो देखिए जो भी compounds होते हैं वो physical मेथड के थ्रू सेपरेट नहीं किए जा सकते हैं, यानी कि जो कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल्स होंगे, जो कंपोनेंट्स होंगे उसमें, उसको physical मेथड से आप सेपरेट नहीं कर पाओगे। जैसे आपको मैं एग्जांपल देता हूं, ठीक है, जैसे मान लीजिए कि यहां पर हम लोग एग्जाम्पल वाटर का लेते हैं, ठीक है। अब वाटर में क्या है? हाइड्रोजन है और दूसरा एलिमेंट ऑक्सीजन है। तो अगर हाइड्रोजन और ऑक्सीजन को आपको अलग करना है तो क्या आप इसे चूल्हे में चढ़ा देंगे तो क्या ये हाइड्रोजन और ऑक्सीजन अलग हो जाएगा? ऐसा नहीं होगा। क्या तलवार लाएंगे काट देंगे तो अलग हो जाएगा? ऐसा भी नहीं होगा। ब्लेड लाएंगे उससे काट देंगे तो क्या अलग हो जाएगा? बिल्कुल ऐसा भी नहीं होगा। यानी कोई physical मेथड काम ही नहीं करेगा, ठीक है, कोई physical मेथड यहां पर काम नहीं करेगा। तो यहां पे जो हाइड्रोजन है और जो ऑक्सीजन है इसी को कंपोनेंट कह रहे हैं। ये किसका कंपोनेंट है? वाटर का कंपोनेंट है। तो इसी में ये कहा जा रहा है कि जो भी कंपाउंड है, जैसे वाटर क्या हो गया, कंपाउंड हो गया, तो इसके जो कंपोनेंट है, कंपोनेंट मतलब हाइड्रोजन और ऑक्सीजन, इसके जो कंपोनेंट है या इसको कंस्टिट्यूएंट भी बोलते हैं हम लोग, तो ये जो कंपोनेंट है इसको आप physical मेथड से सेपरेट नहीं कर सकते हो।
अगर आप उस किसी भी compounds के कंपोनेंट को physical मेथड से सेपरेट नहीं कर पा रहे हो तो ये क्लियर है कि वो क्या होगा, Compound होगा। चलिए थोड़ा सा और एग्जाम्पल देता हूं। जैसे अब मैं बात करता हूं सोडियम क्लोराइड की, यानी नमक की बात करता हूं। तो यहां पर बताइए, ये तो एक Compound है, अब इसके कंपोनेंट बताइए। तो सोडियम क्लोराइड के कंपोनेंट क्या हुए, एक तो सोडियम हो गया, दूसरा क्या हो गया, क्लोरीन हो गया। तो अगर इन दोनों को जुदा करना है तो रस्सी ऐसे खींच दोगे तो क्या जुदा हो जाएगा? क्या दीवार खड़ा कर दोगे तो जुदा हो जाएंगे? क्या आप जला दोगे तो जुदा हो जाएगा? ऐसा तो नहीं हो पाएगा। यानी कि इन दोनों को हम physical मेथड के थ्रू, या मान लीजिए इनको छन्नी में छानेंगे तो अलग हो जाएंगे क्या? तो नहीं ना हो पाएगा। सोडियम और क्लोरीन अलग तो नहीं हो पाएगा चाहे छन्नी में छानेंगे तो। या मान लीजिए इसको इवापोरेशन कराएंगे तो क्या सोडियम और क्लोरीन अलग हो जाएगा क्या? ऐसा भी नहीं होगा। अगर मान लीजिए आप इसका सब्लिमेशन कराएंगे तो क्या ये अलग हो जाएगा सोडियम और क्लोरीन? तो ऐसा भी नहीं होगा। ठीक है, तो ये physical मेथड्स होते हैं। तो physical मेथड यूज करके जब आप किसी Compound के कंपोनेंट को अलग नहीं कर पा रहे हो तो उसी को हम क्या कहा करते हैं, Compound कहा करेंगे। तो I think compound का कॉन्सेप्ट आपको समझ में आना चाहिए कि जो भी सब्सटेंस के कंपोनेंट हैं उसको आप सेपरेट नहीं कर पा रहे हो, उसको अलग-अलग नहीं कर पाओगे physical मेथड से। देखिए इसको समझने के लिए और भी मैं आपको एग्जाम्पल देता हूं, ठीक है। चलिए यहाँ पे आते हैं। अब यहाँ पे इस एग्जाम्पल में देखिए, एक्चुअली इस एग्जाम्पल में क्या है, आयरन सल्फाइड है, ठीक है। क्या है, आयरन सल्फाइड है, यानी कि इसमें एक, चलिए आयरन सल्फाइड में कंपोनेंट बताइए, एक तो आयरन हो गया और दूसरा क्या हो गया, सल्फाइड, सल्फर। तो यहां पर क्या हो गए, दो एलिमेंट हो गए, ठीक है। अब ये दोनों एलिमेंट को आप यहाँ पे देखिए कि जब रिएक्शन वगैरह होता है तो आयरन सल्फाइड बन जाता है। तो हमने क्या किया, अब जैसे कि ये जो आयरन है, आयरन क्या होता है, लोहा वाला तत्व होता है, और आपको मालूम है कि अगर चुम्बक इसके सामने ले जाएंगे तो लोहा क्या हो जाएगा, खींचा जाएगा। तो हम यहाँ पे अब क्या करेंगे, मैग्नेट पकड़ेंगे, और मैग्नेट जब हम इसमें पकड़ेंगे तो अब यहाँ पे थोड़ा सा समझिएगा, इसमें आयरन भी है और सल्फर भी है। तो अब इसके सामने हमने क्या किया, मैग्नेट ले लिया। अब मैग्नेट ले लिए तो क्या देखिए यहाँ पे आयरन चिपक रहा है क्या, ऐसा चिपक रहा है क्या? नहीं ना, आयरन तो यहाँ पे चिपक ही नहीं रहा है कि ये पूरी तरह से क्या हो गया, खाली है। तो इससे ये क्लियर हो जा रहा है कि ये physical मेथड हुआ कि मैग्नेट का यूज करके आप क्या करने का प्रयास कर रहे हो, आयरन और सल्फर को अलग करने का प्रयास कर रहे हो, लेकिन हो नहीं पा रहा है। इसका मतलब कि अगर ये physical मेथड से आयरन सेपरेट नहीं हो पा रहा है, it means कि जो आपका आयरन सल्फाइड है ये क्या हो जाएगा, जी हाँ, Compound हो जाएगा, क्योंकि इसको हम physical मेथड के थ्रू सेपरेट नहीं कर पा रहे हैं। तो इस चीज का ध्यान रखिएगा कि जो भी Compound होते हैं तो Compound के जो भी कंपोनेंट्स होते हैं उसको physical मेथड के थ्रू बिल्कुल भी अलग-अलग नहीं कर सकते हैं। अब और भी कुछ एग्जाम्पल चलिए हम लोग यहाँ पे देखते हैं और समझने का प्रयास करते हैं। तो अब इसमें देखिए यहाँ पे दो चीज को मिक्स कर दिया गया है। क्या-क्या चीज को मिक्स किया गया है, एक तो आयरन, आयरन का चूर जो है वो डाल दिया गया है, और दूसरा क्या है, सल्फर का पाउडर डाल दिया गया है। और ये केमिकली नहीं है, ठीक है। तो हमने क्या किया कि जो आयरन का बुरादा टाइप का होता है, आयरन का जो चूर होता है और जो सल्फर पाउडर है, दोनों का आपस में मिक्स कर दिया। अब मिक्स करने से क्या होता है कि फिर हमने एक चुम्बक लाया। अब चुम्बक लाया तो आप देखिए कि जो आयरन का पार्ट होगा इसमें क्या होने लगा, चिपकने लगा। ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे चिपक रहा है। तो क्या ये आपका जो यहाँ पे दिखाई दे रहा है सब्सटेंस, तो क्या ये Compound है? जवाब क्या होगा, नहीं है। क्यों? क्योंकि ये physical मेथड है, चुम्बक के थ्रू सेपरेट करना क्या हो गया, physical मेथड है। तो इसका यह मतलब हुआ कि जो इसमें आयरन है और जो सल्फर का पाउडर है वो केमिकली अटैच्ड नहीं है, ऐसी मिक्सचर बना हुआ है, इसीलिए क्या हो रहा है, ये सेपरेट हो जा रहा है। It means कि ये आपका Compound नहीं है। अगर Compound होता तो physical मेथड से इसको आप सेपरेट नहीं कर पाते। अब जैसे इसको देखिए समझने के लिए यहां पर एग्जाम्पल को हम लोग लेते हैं। तो यहां पर देखिए हमने क्या किया कि केमिकल कंपाउंड हमने किया, क्या किया, आयरन और सल्फाइड से बनाया है, आयरन और सल्फाइड का बनाया, ठीक है। ये केमिकली रिएक्ट हमने किया इन दोनों को। जब हम लोगों ने केमिकली रिएक्ट किया तो ये काला कलर का हो जाता है। और इसमें दो चीजें हैं, एक तो क्या है, सल्फर है, एक क्या है, सल्फर है, और दूसरा हमारे पास क्या है, आयरन है, ठीक है। तो हमें तो मालूम है कि आयरन वाला पार्ट क्या होगा, चिपकेगा, ठीक है, किससे, चुम्बक से। तो क्या यहाँ पर देखिए चुम्बक तो रखा का रखा हुआ है, लेकिन क्या यहाँ पर कुछ भी चिपकता हुआ आपको दिखाई दे रहा है? इस चुम्बक में कुछ भी आपको चिपकते हुए दिखाई दे रहा है? तो जवाब क्या होगा कि आपको कुछ भी यहाँ पर चिपकते हुए दिखाई नहीं दे रहा है। इसका मतलब कि इसमें जो सल्फर है, इसमें जो आयरन है, ये केमिकली एक दूसरे से कंबाइंड है, यही कारण है कि ये physical मेथड के थ्रू मैग्नेट लाकर physical मेथड के थ्रू ये सेपरेट आयरन नहीं हो पा रहा है। It means कि ये वाला जो है ये क्या हो गया, Compound हो गया, जबकि यहाँ पर ये वाला बिना रिएक्ट किए अगर इसको मिक्स करते हैं तो ये सेपरेट हो रहा है। तो इसका मतलब ये वाला Compound नहीं है और ये वाला Compound है। तो I think आपको ये तमाम बातें जो है ये समझ में आ रही होंगी। ठीक है, तो हमने कैसे बनाया, देखिए इसी आयरन और सल्फर को अभी तो बिना हीट उट किए हम लोग क्या किए थे, इसको मिक्स कर दिए थे। जैसे मान लीजिए एग्जांपल के तौर पे कि अगर हम लोग जैसे बालू ले लीजिए और कंकड़ ले लीजिए, दोनों को मिक्स कर दीजिए, ठीक है, तो उस टाइप का हमने किया है। लेकिन अब इसमें हमने क्या किया है कि कुछ रिएक्शन कराया है। जैसे इसमें क्या किया हमने, आयरन ले लिया और आयरन के बाद सल्फर का पाउडर ले लिया और दोनों को मिला के हीट कर दिया। ठीक है, एक बॉइलिंग ट्यूब में डाल के उसको हमने क्या किया, हीट करना शुरू किया। जब हीट करना शुरू किया तो रिएक्शन हो गया और जब रिएक्शन हुआ तो एक केमिकल कंपाउंड जो है ये बन के आ गया। तो केमिकल कंपाउंड कैसा बन के आ गया, तो ये वाला केमिकल कंपाउंड बन के आया। ठीक है, पहले इसका केमिकल कंपाउंड नहीं बना था, उसके बाद यहाँ केमिकल कंपाउंड बना। तो ये वाला कंपाउंड हो जाएगा और ये वाला कंपाउंड नहीं होगा, इसको मिक्सचर हम कहाँ करेंगे। ठीक है, तो I think आपको ये शायद जो बात है वो समझ में आ गया होगा कि आखिरकार जो भी compounds होते हैं उसको आप physical मेथड के थ्रू सेपरेट तो कतई नहीं कर सकते हैं। अब अगला अगर हम लोग देखें कि जो भी compounds होते हैं उनकी प्रॉपर्टीज डिफरेंट हो जाया करती हैं। उनकी प्रॉपर्टी क्या हो जाया करती हैं, डिफरेंट हो जाया करती हैं। अब इस बात को समझने के लिए चलिए मैं आपको एक तर्क देता हूं। अब क्या तर्क है, चलिए इसको समझने का प्रयास करते हैं। तो चलिए यहां पे देखते हैं वाटर के विषय में। ठीक है, अब ध्यान से देखना यहां पर ये क्या हो गया, वाटर। वाटर क्या है, Compound है, ऐसा लेके चल रहे हैं। अब इसमें कंपोनेंट कौन है, हाइड्रोजन। ठीक है, तो हाइड्रोजन एक कंपोनेंट हो गया। फिर दूसरा कंपोनेंट क्या है, ऑक्सीजन है। ठीक है, तो दो कंपोनेंट मिले हुए, मतलब कि हाइड्रोजन एक एलिमेंट है, ऑक्सीजन एक एलिमेंट है, दोनों आपस में केमिकली कंबाइंड होके क्या बना दिया, पानी। तो ये पॉइंट क्या कहना चाह रहा है कि जो कंपाउंड है उसकी जो प्रॉपर्टी है और ये जो कंपोनेंट है इसकी जो प्रॉपर्टी है वो जमीन आसमान का फर्क है, यानी दोनों का बराबर नहीं है। चलिए देखते हैं, ये, ये जो है ये पानी के रूप में आएगा तो क्या बनेगा, ये पानी के रूप में बन के क्या बनेगा, लिक्विड बनेगा। जबकि हाइड्रोजन क्या है, ये गैस है। फिर देखिए ऑक्सीजन क्या है, ये भी गैस है। तो देखिए इसका प्रॉपर्टी और इसका प्रॉपर्टी चेंज हुआ। कंपाउंड अगर इन्हीं चीजों से बनाना है, हाइड्रोजन ऑक्सीजन से ही हमने बनाया, लेकिन जब वो बन जाएगा केमिकली तो प्रॉपर्टी क्या हो जाएगा, चेंज हो जाएगा इसका। तो देखिए जब ये दोनों मिलकर पानी बना तो किस फॉर्म में आ गया, लिक्विड के फॉर्म में आ गया।
किसके फॉर्म में आ गया? लिक्विड के फॉर्म में, जबकि इससे पहले किस फॉर्म में था? गैस के फॉर्म में था। और देखिए अब ये जो वाटर है ये क्या करता है? आग बुझाने का काम करता है। क्या करता है? आग बुझाने का काम करता है। जबकि ऑक्सीजन क्या करता है? आग जलाने का काम करता है, यानी कि ये सपोर्ट करता है कंबशन को, जबकि वाटर सपोर्ट नहीं करता है। तो प्रॉपर्टी चेंज हो रहा है कि नहीं हो रहा है? ये आग जला सकता है, पानी आग जला नहीं सकता, जबकि यही ऑक्सीजन यहाँ पर यूज हुआ है, लेकिन प्रॉपर्टी क्या हो जा रहा है? डिफरेंट हो जा रहा है। उसी प्रकार से और भी चीजें हम लोग देख सकते हैं, जैसे हाइड्रोजन को आप जला सकते हो, हाइड्रोजन को आप क्या कर सकते हो? बर्न कर सकते हो, इसको जला सकते हो हाइड्रोजन को, लेकिन पानी जलेगा क्या? पानी को अगर आप जलाने का प्रयास करोगे तो पानी नहीं जलेगा। तो यहाँ पर भी प्रॉपर्टी क्या हो गया? चेंज हो गया, जबकि यही हाइड्रोजन इसमें है। ठीक है, तो यहाँ पर हम लोग देख रहे हैं कि ये बर्न नहीं हो पा रहा है वाटर, जबकि हाइड्रोजन बर्न हो पा रहा है। तो आपको इतना सारा मैंने तर्क दिया कि जिस जिस कंपोनेंट से कंपाउंड बनता है, तो जब वो कंपाउंड बन जाएगा तो उसकी जो प्रॉपर्टी होगी वो डिफरेंट हो जाएगी, और जो उन उसके जो कंपोनेंट है उसके प्रॉपर्टीज जो हैं वो अलग रहेंगे। ऐसा नहीं है कि अगर ये गैस है ये गैस है तो दोनों मिलके गैस ही बनाएगा, अगर ये जलता है तो वाटर भी जलेगा, ऐसा नहीं होगा। ऑक्सीजन क्या करता है? आग जलाने में मदद करता है, तो पानी भी आग जलाने में मदद करेगा, ऐसा नहीं होगा। बात समझ में आया? ये ये गैस है तो ये लिक्विड हो जा रहा है, ये जलता है हाइड्रोजन, ये जलता ही नहीं है वाटर। ऑक्सीजन कंबशन को सपोर्ट करता है, यानी आग को जलाने में मदद करता है, पानी आग को जलाने में मदद नहीं करता है। बॉइलिंग पॉइंट भी इसका क्या है? डिफरेंट है। जब ये पानी बन जाएगा तो 100 डिग्री सेल्सियस पे ही पानी क्या होगा? उबलेगा। ठीक है, तो इस प्रकार से हम लोग समझ चुके हैं कि बहरहाल ये समझ गए कि जो भी compounds होते हैं उनके जो प्रॉपर्टीज होते हैं वो क्या हुआ करते हैं? डिफरेंट होते हैं। किससे? एलिमेंट से, जिस एलिमेंट से वो बना होता है उससे क्या है वो डिफरेंट हुआ करता है। अब चलिए अब नेक्स्ट पॉइंट को हम लोग यहाँ पे देखते हैं कि देखिए जब भी कंपाउंड की बात आती है, जैसे मान लिया आपको कंपाउंड बनाना है, ठीक है, तो या कंपाउंड के कंपोनेंट्स को अलग करने हैं, ठीक है, तो हमेशा क्या होता है कि या तो एनर्जी उसमें एब्जॉर्ब हो जाएगी या तो एनर्जी उससे बाहर निकल जाएगी। एनर्जी किस रूप में? हीट के नजर, हीट के तौर पे नजर आएगा, इलेक्ट्रिसिटी के रूप में नजर आएगा, लाइट के रूप में आपको नजर आएगा। ठीक है, तो यहाँ पर हम लोग देख रहे हैं कि जब भी आप कंपाउंड बनाएँगे तो या तो हीट एब्जॉर्ब हो जाएगी, यानी कि हीट को वो चूस लेगा, या तो हीट बाहर की तरफ फेंका जाएगा। तो ये किसका लक्षण है? Compound का। अगर ऐसा हो रहा है तो वो क्या हो गया? Compound हो गया। चलिए आप इस कॉन्सेप्ट को कितना बढ़िया से समझे, एक क्वेश्चन के माध्यम से टेस्टिंग करते हैं, ठीक है। चलिए एक हमने क्या किया, एक्स सब्सटेंस लिया, उसको रिएक्ट हमने कर दिया वाई सब्सटेंस से। ये दोनों जब रिएक्ट हो गया तो एक नया सब्सटेंस बन गया जेड। और जब ऐसा हो रहा था, दोनों जब आपस में रिएक्ट हो रहा था तो हीट एनर्जी बाहर निकल रहा था, हीट एनर्जी बाहर निकल रहा था, यानी एक्सोथर्मिक प्रोसेस हो रहा था। और दूसरी बात यह है कि जो जेड की प्रॉपर्टीज है एक्स और वाई से बिल्कुल अलग है। तो अब प्रश्न ये आता है कि ये जो जेड सब्सटेंस है वो क्या है, एलिमेंट है, Compound है या मिक्सचर है, क्या है बताइए। शायद आपने बता दिया होगा कि ये वाला जो जेड Compound है, ये जो सब्सटेंस है, ये क्या होगा, Compound होगा। क्यों होगा? क्योंकि आपने नोटिस किया कि जब ये दोनों आपस में रिएक्ट हो रहे थे एक्स और वाई, उस समय हीट एनर्जी क्या हो रही थी, बाहर निकल रहा था। तो हमने आपको कहा कि जब भी आपस में एलिमेंट या कंपोनेंट आपस में रिएक्ट करेंगे तो या तो एनर्जी एब्जॉर्ब होगा या तो एनर्जी बाहर निकलेगा। अब ये एनर्जी किस किस रूप में हो सकता है? इलेक्ट्रिसिटी के रूप में दिखाई दे सकता है, हीट के रूप में दिखाई दे सकता है, लाइट के रूप में दिखाई दे सकता है। तो हम कहेंगे कि वो क्या बन जाएगा, आपका Compound बन जाया करेगा। तो ये जेड क्या हो गया, आपका Compound हो गया। तो I think आप इस बात को समझ चुके होंगे। चलिए और भी अगर हम लोग इस तरह से कुछ और एग्जाम्पल लेते हैं तो उसको देख सकते हैं। जैसे अब देखिए कि एक एक्स सब्सटेंस हमने लिया, या इसको हम थोड़ा सा डिफरेंट कर देते हैं। मान लीजिए जेड सब्सटेंस हमने लिया और इसमें हमने क्या किया, इलेक्ट्रिसिटी डाल दिया, इलेक्ट्रिसिटी हमने डाल दिया, तो ये एक्स और वाई में टूट गया। ये जेड सब्सटेंस है, उसमें हमने इलेक्ट्रिसिटी डाला, एनर्जी के रूप में किसको डाला, इलेक्ट्रिसिटी को डाला, और जैसे ही डाला तो इसके कंपोनेंट आपस में टूट गए। और Z की जो प्रॉपर्टी है एक्स वाई से डिफरेंट है, तो यहां पर ये Z Compound है या नहीं है, तो जवाब क्या होगा, है। कैसे है ये भी देख लीजिए। एक्चुअली ये वाटर का केस था, पानी है और पानी से हम क्या कर रहे थे, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन को बाहर निकालने का प्रयास कर रहे हैं। तो अब हम लोग क्या करेंगे कि इसमें इलेक्ट्रिसिटी हम डाल देंगे। क्या डाल देंगे? इलेक्ट्रिसिटी। जैसे इलेक्ट्रिसिटी हम डालेंगे तो हाइड्रोजन और जो ऑक्सीजन है ये दोनों आपस में क्या हो जाएंगे, अलग-अलग हो जाएंगे। तो देखिए यहां पर क्या हो रहा है, एनर्जी लिया जा रहा है, एब्जॉर्ब हो रहा है, तो डेफिनेटली ये हमारा क्या हो गया, कंपाउंड हो गया। उसी तरह से बहुत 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 सारे ऐसे एग्जाम्पल आपको मिलेंगे। जैसे मान लीजिए कि सोडियम को ले लेते हैं, क्लोरीन को ले लेते हैं, दोनों को जब हम लोग ऐड करेंगे, रिएक्ट करेंगे तो सोडियम क्लोराइड बन जाएगा। तो ये भी आपका क्या हो गया, कंपाउंड हो गया। और इसकी ये वाली जो प्रॉपर्टी है इससे और इससे क्या होगा, बिल्कुल डिफरेंट हो जाएगा। सो, मुझे लग रहा है कि आप थोड़ा सा ज़्यादा आपको बर्डन फील हो रहा होगा कि मैं क्या ये लिख रहा हूँ एन ए सी एल, बट मैंने आपको कहा कि मैं आपको डेप्थ कॉन्सेप्ट समझाने के लिए ऐसे आपको बता रहा हूँ, आपको परेशान नहीं होना है, मैं आपको पॉइंट टू पॉइंट लॉजिक देने का प्रयास कर रहा हूँ। आप इतना दिमाग में रख सकते हो और धीरे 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 आप chemistry पढ़ रहे हैं तो वो सब बातें आपको जो है धीरे धीरे समझ में आना शुरू हो जाएगा। चलिए अब हम लोग दूसरे प्रॉपर्टीज की तरफ मूव करते हैं। अब देखिए इसमें कह रहा है कि जो भी कंपाउंड है, कंपाउंड के जो भी कंपोजिशन होते हैं वो हमेशा आपस में क्या हुआ करते हैं, फिक्स्ड हुआ करते हैं। कंपाउंड के जो भी कंपोजिशन होंगे वो हमेशा क्या होंगे, फिक्स्ड हुआ करेंगे। अब जैसे इसका क्या मतलब है, इसका मतलब ये होगा कि जो उसका फॉर्मूला बनेगा वो हमेशा क्या होगा, फिक्स होगा। जैसे कि मान लीजिए अगर आप पानी उठाते हो, कहां से पानी उठाते हो, मान लो कि आप नदी से पानी उठाते हो, ठीक है, जैसे रिवर, रिवर से अगर आप पानी लेते हो तो उसकी फॉर्मूला क्या होगी, एच टू ओ ही होगी, फॉर्मूला सेम रहेगा। अगर मान लीजिए कि आप कुआं लेते हो, कुआं से पानी को अगर आप निकालते हो, उस समय पानी की फॉर्मूला क्या होगी, एच टू ओ ही होगी। उसी तरह से अगर मान लीजिए कि आप ग्राउंड वाटर लेते हो, ठीक है, ग्राउंड वाटर मैं शॉर्ट में लिख रहा हूं, तो इससे भी पानी अगर आप निकालोगे तो क्या फॉर्मूला होगा पानी का, एच टू ओ ही होगा। यानी कि फॉर्मूला जो होगा हर हालत में सेम होगा, चाहे आप अमेरिका का पानी यूज कीजिए, अफ्रीका का पानी यूज कीजिए, इंडिया का पानी यूज कीजिए, चाइना का पानी यूज कीजिए, जापान का पानी यूज कीजिए, कहीं का भी कुछ आप कीजिए, लेकिन जो इसके फॉर्मूला होंगे ये क्या होंगे, फिक्स्ड होंगे। यानी कि कॉम्पोजिशन जो होगा कंपाउंड का वो क्या होगा, फिक्स्ड हुआ करेगा। तो I think आप इस बात को भी समझ चुके होंगे। अब नेक्स्ट पॉइंट हमारे पास आता है कि जो कंपाउंड होते हैं उसके जो मेल्टिंग पॉइंट होते हैं और जो बॉइलिंग पॉइंट हुआ करते हैं वो सेम हुआ करते हैं, फिक्स्ड हुआ करते हैं, वो बदलते नहीं हैं, ठीक है। जैसे कहने का क्या मतलब है आपको मैं समझाता हूं, तो एक लॉजिक देकर, जैसे कि मान लीजिए कि आप पानी ले लीजिए, ठीक है, तो आप यहां पर वाटर ले लेते हैं। अब इस वाटर को आप क्या करो, गैस वाले में गैस वाले चूल्हे में चढ़ा दो, ठीक है। तो आप इसको गैस वाले चूल्हे में चढ़ा दिया आपने, ठीक है। और फिर वही वाटर ले लो। अब इस बार इसको क्या करो, जो इलेक्ट्रिक हीटर आता है उसमें आप इसको क्या करो, चढ़ा दो, ठीक है। तो सबसे पहले कौन बॉईल करेगा? तो ऐसा तो नहीं है, यानी कि ये पानी तभी बॉईल करेगा जब ये 100 डिग्री सेल्सियस इस, ये इसका टेम्परेचर आ जाएगा, और ये भी पानी तभी बॉईल करेगा जब ये 100 डिग्री सेल्सियस में आ जाएगा। यानी कोई भी पानी बॉईल कब होता है? जब 100 डिग्री सेल्सियस में आता है तभी तो पानी बॉईल करता है, ठीक है। तो इसका जो भी मेल्टिंग या बॉइलिंग पॉइंट होता है वो हमेशा क्या होता है, कंपाउंड का सेम हुआ करता है। तो यहाँ पे जो कंपाउंड क्या है, एस टू है, तो इसका जो मेल्टिंग पॉइंट है, बॉइलिंग पॉइंट है, वो क्या होता है, फिक्स्ड हुआ करता है। ऐसा नहीं है कि ये अलग-अलग हुआ करेगा, अभी कुछ और है बाद में कुछ और हो जाएगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है, ठीक है। हमेशा फिक्स्ड रहता है, चाहे आप कहीं का भी पानी यूज करेंगे, किसी भी रिसोर्सेज का यूज करेंगे, ठीक है। तो आई थिंक आप इन तमाम पॉइंट्स को भी समझ चुके होंगे कि प्रॉपर्टीज ऑफ कंपाउंड क्या हुआ करता है। अब देखिए नेक्स्ट हमारे पास आता है वो है compound is a homogeneous substance. तो अभी, अ, इसको हम लोग आगे जाके लेक्चर में कवर करेंगे, लेकिन आपको मैं फिर भी बता दे रहा हूँ, होमोजीनियस कहने का मतलब है एक दूसरे पे अच्छे से मिक्सड अप हो जाना। आप बिल्कुल डिफ्रेंशिएट नहीं कर पाएंगे कि इसमें क्या है क्या नहीं। जैसे आप नमक लेते हैं तो नमक में क्या आप पता कर पाते हैं कि सोडियम और क्लोरीन आपको अलग-अलग दिखाई दे रहा है? नहीं ना, मतलब ये एक आपस में क्या हो जाएंगे, यूनिफॉर्मली आपस में एक बढ़िया से मिक्सड अप हो जाएंगे, तो उसी को हम क्या बोलते हैं, होमोजीनियस बोला करते हैं, ठीक है। उसी तरह से जब पानी लेते हैं आप, वाटर लेते हैं, ठीक है, तो वाटर से क्या आपको हाइड्रोजन और ऑक्सीजन, अ, सेपरेट सेपरेट दिखाई देते हैं क्या? ऐसा तो नहीं है, बल्कि ये हाइड्रोजन ऑक्सीजन एक दूसरे में क्या होते हैं, यूनिफॉर्मली, अ, हो जाते हैं, मतलब एक दूसरे में अच्छे से मिक्सड अप हो जाते हैं, जिसको आप आसानी से डिफ्रेंशिएट नहीं कर सकते हो, तो उसी को हम क्या कहते हैं, होमोजेनियस कहा करते हैं। तो जो भी कंपाउंड हुआ करता है वो क्या हुआ करता है, होमोजेनियस हुआ करता है। सो, अब हम आ जाते हैं वापस अपने पहले वाले प्रश्न में, और प्रश्न क्या था, और, और मुझे लगता है कि आप शायद साइंटिफिक लॉजिक के माध्यम से इन सवालों को क्रैक भी कर लिए होंगे। चलिए बहरहाल अब समय आ चुका है कि मैं इन सवालों के जवाब आपको दूं। तो प्रश्न ये था कि यहाँ पर हवा है और यहाँ पर पानी है, तो इन दोनों में से आपको ये बताना था कि कंपाउंड कौन है। तो दरअसल मैं आपको बता दूं कि हवा जो है ये कंपाउंड नहीं है, बल्कि वाटर जो है ये कंपाउंड है।
अब आपके मन में प्रश्न आएगा कि ऐसे कैसे हो गया? अगर आपने साइंटिफिकली इसका वजह ढूंढा होगा तो आई थिंक आप करेक्ट होंगे। तो आप कैसे देख सकते हो इसको? तो आपने कहा होगा कि भाई ये जो वाटर है इसका एक फिक्स्ड फार्मूला है H2O, इसमें दो एलिमेंट है, दो कंपोनेंट है, एक हाइड्रोजन है और दूसरा जो हमारा है कंपोनेंट वो है क्या चाहिए, ऑक्सीजन है। तो ये दोनों आपस में केमिकली अटैच्ड है, क्योंकि आप चुम्बक लाकर हाइड्रोजन ऑक्सीजन को अलग नहीं कर सकते हो, चाहे छन्नी इस्तेमाल करके आप हाइड्रोजन ऑक्सीजन को अलग नहीं कर सकते हो, इवापोरेशन करके भी आप इसको धूप में रख दोगे तो हाइड्रोजन ऑक्सीजन को अलग नहीं कर सकते हो, और आप देख भी नहीं पाओगे कि हाइड्रोजन कहाँ है ऑक्सीजन कहाँ है जब पानी आप लोगे तो। तो मतलब कि सारा प्रॉपर्टी ये लागू कर रहा है, इसलिए हम कहेंगे कि ये जो है ये आपका क्या होता है, Compound है वाटर। जबकि एयर के विषय में अगर हम लोग बातचीत करते हैं तो एयर के विषय में क्या है, देखिए एयर में ऑक्सीजन भी है, एयर में हाइड्रोजन भी है, नाइट्रोजन भी है, आर्गन गैस भी है, कार्बन डाइऑक्साइड भी है, कार्बन मोनोऑक्साइड भी है, तमाम तरह के इसमें गैस भरे हुए हैं और इसी को हम क्या कहा करते हैं, एयर कहा करते हैं। तो हम नेचर से क्या कर सकते हैं, ऑक्सीजन को अलग कर सकते हैं। तभी तो आप जिंदा हैं, ऐसा थोड़ी कि आप सब कुछ ले ले रहे हैं। Hydrogen, nitrogen, argon, carbon monoxide, carbon dioxide सब अपने पेट में थोड़ी डाल रहे हैं आप, अपने लंग्स में तो नहीं डाल रहे हैं, सेपरेट कर रहे हैं आप, ठीक है। तो यहाँ पर ये क्या है, इसको इजीली हम लोग सेपरेट कर सकते हैं, ठीक है। हाइड्रोजन को भी सेपरेट, और ये केमिकली एक दूसरे में नहीं है अटैच्ड, केमिकली एक दूसरे में नहीं है, वो तैर रहे एक साथ मिलके, ठीक है। तो इनको हम क्या कर सकते हैं, अलग-अलग सेपरेट कर सकते हैं एयर को। ये केमिकली अटैच्ड बिल्कुल भी नहीं है, इसलिए हम इस तर्क पे कहेंगे कि एयर जो है ये Compound के कैटेगरी में नहीं आता है। सो साइंटिफिक लॉजिक अगर हम लोग लगाते हैं तो यही हम देख पाते हैं कि एयर जो है इसके जो कंस्टिट्यूएंट हैं, यानी component oxygen, hydrogen, nitrogen, argon, carbon dioxide, carbon monoxide, इसको हम क्या कर सकते हैं, सेपरेट कर सकते हैं। physical प्रोसेस के थ्रू हम इसको क्या कर सकते हैं, सेपरेट कर सकते हैं। साथ ही साथ एयर का जो प्रॉपर्टी है वो डिफरेंट नहीं होता है, ठीक है। जैसे इसको समझने के लिए हम लोग चलिए कुछ समझते हैं। जैसे ऑक्सीजन क्या करता है, आग जलाने में काम आता है, तो हवा भी क्या होता है, आग जलाने के काम में आता है, आग को सपोर्ट करता है। तो प्रॉपर्टी डिफरेंट होना चाहिए था ना, लेकिन प्रॉपर्टी क्या है, सेम है। ऑक्सीजन भी आग जलाता है और पूरा हवा भी मिलकर आग जला रहा है, ठीक है। कंबशन को क्या कर रहा है, सपोर्ट कर रहा है। उसी तरह से देखिए कि जो कार्बन डाइऑक्साइड है, कार्बन डाइऑक्साइड जो गैस है, अगर आप इसको चुनना वाला पानी से पास कराएँगे तो ये क्या हो जाएगा, लाइम वाटर जो है अगर आप यूज करेंगे तो मिल्की हो जाएगा, पूरा दूध के जैसा हो जाएगा वो। लेकिन अब हम लोग यहाँ पे देखेंगे कि अगर आप हवा को भी पास कराते हो किसमें, लाइम वाटर में, चुन्ना वाला पानी में, तो वो भी क्या हो जाएगा, मिल्की हो जाएगा धीरे धीरे। तो यहाँ पर इसका जो कार्बन डाइऑक्साइड की प्रॉपर्टी है और जो एयर की प्रॉपर्टी वो डिफरेंट नहीं हो पा रहा है, वो सेम है। जबकि Compound में क्या मैंने बताया था कि जो कंपोनेंट होंगे उसकी प्रॉपर्टी और जो Compound बना होगा उसकी प्रॉपर्टी डिफरेंसेस हो जाएंगे। जैसे कि मैंने आपको एग्जांपल दिया था किस किस चीज में, वाटर वाले केसेस में आपको मैंने दिया हुआ था। और भी देखिए क्या हो सकता है इसमें, जब भी एयर होता है, ठीक है, तो ना ही हीट एनर्जी इसमें लगता है, हीट एनर्जी लगता है क्या, हीट एनर्जी भी नहीं लगता है, लाइट एनर्जी भी नहीं लगता है, और ना ही इसमें हीट एब्जॉर्ब हो रहा है, ना ही तो हीट इसमें इवॉल्व हो रहा है, गिवन आउट भी नहीं हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि जब ऑक्सीजन मिला, हाइड्रोजन मिला, नाइट्रोजन मिला, आर्गन मिला, कार्बन डाइऑक्साइड मिला, कार्बन मोनोऑक्साइड मिला, ये सब गैसेस जब आपस में मिल जाती हैं तो ना ही तो हीट एनर्जी बाहर निकल रही है और ना हीट एनर्जी हमको देनी पड़ रही है। सो इस तर्क से हम देखेंगे कि जो एयर है वो क्या हो जा रहा है, Compound का लक्षण बिल्कुल भी नहीं बता रहा है, ठीक है। साथ ही साथ हम लोग ये भी देख सकते हैं कि हमें कहा गया था कि एक डेफिनिट कंपोजिशन होता है, लेकिन यहाँ पर आप ये चीज़ नोटिस कर पाएंगे कि कहीं पर ऑक्सीजन का मात्रा ज़्यादा होता है, कहीं पे कम होता है, ठीक है। तो इस तरह से हम देखेंगे एक डेफिनेट फार्मूला भी आप एयर का नहीं बना पाओगे, ठीक है, एक डेफिनेट इसका रेशियो भी नहीं ला पाओगे। तो इन तमाम चीज़ों से हम लोग देखते हैं कि जो एयर है बिल्कुल भी सेटिस्फाई नहीं कर पाता है किसके कंपैरिजन में, Compound के जितने भी लक्षण है उसके कैटेगरी में बिल्कुल भी नहीं आ पाता है। इसलिए हम कहेंगे कि एयर जो है ये Compound नहीं है। साथ ही साथ अब देखिए इसमें एक और बात आपको बताता हूं, अगर मैं इस हवा को लिक्विड में कन्वर्ट कर दूं, ये पॉसिबल है, तो अगर हम लोग इस हवा को लिक्विड में कन्वर्ट कर दें तो इसका जो बॉइलिंग पॉइंट होगा वो फिक्स नहीं होगा, इसका बॉइलिंग पॉइंट फिक्स नहीं होगा। जबकि हमने Compound के प्रॉपर्टी में देखा कि अगर कोई चीज Compound है तो उसकी मेल्टिंग पॉइंट, उसकी बॉइलिंग पॉइंट क्या होगी, फिक्स रहती है। जैसे कि मैंने आपको पानी का एग्जाम्पल दिया कि पानी हमेशा 100 डिग्री सेल्सियस में ही उबलेगा, ठीक है। तो यहाँ पर एयर जो है इसका कोई फिक्स्ड बॉइलिंग पॉइंट या मेल्टिंग पॉइंट नहीं है, इसलिए ये Compound के प्रॉपर्टी से बिल्कुल मैच नहीं करता है। इसलिए हम कहेंगे कि ये जो एयर है ये किसी भी तरह से आपका Compound नहीं है। हाँ, वाटर सारे कंडीशन फॉलो कर रहा है, इसीलिए हम कहेंगे कि वाटर क्या है, Compound है। सो my dear friend, आप समझ चुके होंगे कि Compound आखिरकार है क्या।
और इसके बाद भी अगर आपको दिक्कत हुई है तो प्लीज़ आप मुझे कमेंट सेक्शन में आके ज़रूर बताइए। मैं कोशिश करूँगा कि मैं इसे और भी आसान से आसान भाषा में आप तक प्रस्तुत करूँ।